नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पर। मैं पूनम आपके साथ। पाकिस्तान के केयरटेकर प्रधानमंत्री अनवार उल हक काकड़ ने भारत को चेतावनी दी है। पाकिस्तानी मीडिया the news international के मुताबिक उन्होंने कहा, अगर लोकसभा चुनाव से पहले भारत ने 2019 में हुए बालाकोट स्ट्राइक जैसा हमला किया तो पाकिस्तान इसका वैसा ही जवाब देगा जैसा 2019 में दिया था। पाकिस्तानी मीडिया चैनल के एक पॉडकास्ट के दौरान काकड़ ने कहा, हम उनके विमानों पर हमला करेंगे। हमारी गोलियां या हमारा संकल्प कुछ भी पुराना नहीं हुआ है। हमारे पास गोलियां भी नहीं हैं और हमारा दृढ़ संकल्प भी काफ़ी नया और ताज़ा है। पाकिस्तान ने बीते कुछ सालों में अपनी सैन्य ताकत को काफ़ी बढ़ाया है। पाकिस्तानी पीएम ने आगे कहा, किसी को भी पाकिस्तान की प्रतिक्रिया को लेकर भ्रम में नहीं रहना चाहिए। देश की सुरक्षा के लिए हमारा डिफेंस मैकेनिज्म तैयार है। पॉडकास्ट में प्रधानमंत्री ने कहा कि जब तक कश्मीर मुद्दे का समाधान नहीं निकल जाता तब तक दोनों देशों के बीच विवाद जारी रहेगा और ये कभी भी बढ़ सकता है। पाकिस्तान में फरवरी में होने वाले चुनावों पर बात करते हुए काकड़ बोले, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान जैसे क्षेत्रों में आतंकी हमले का खतरा है, लेकिन हालात अभी भी इस लेवल तक नहीं पहुंचे हैं कि चुनाव पर सवाल उठें। हम पाकिस्तान में चुनाव की तारीख बदलने के खिलाफ हैं। चुनाव तारीखों से जुड़े किसी भी नए फैसले का हक सिर्फ पाकिस्तान के चुनाव आयोग को है। बलूचिस्तान के मुद्दे पर काकड़ ने कहा, यहाँ B L A, B R A और बी एल एफ जैसे आतंकी संगठन सक्रिय हैं, जिन्हें पाकिस्तान के बाहर भी आतंकवादी माना जाता है। तहरीक तालिबान के मुद्दे पर पाक पीएम ने कहा कि अफगानिस्तान सरकार से बातचीत जारी है, उनके बर्ताव में सकारात्मक बदलाव हुए हैं।
इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।